सिजन सात्रा के ग्रैंड फिनाले से टॉप त्री कंटिश्टिंट में से सलमान ने अभिशेक कुमार को दिया ये बड़ा तौफा अभिशेक ने मारी बाजी क्या मुनवर फारुकी का पलड जाएगा गेम तो इस वीडियो के साथ आप भी बने रही अंत तक दोस्तो बिग बॉस की घर में इस समय आरुन के बाद मनारा का भी इविक्षन हो गया है वैसे मैं आपको पहले भी प्रिविएस वीडियो में बताया था कि फूर्थ पोजिशन पर मनारा चोपड़ा घर से बेघर होंगी फिफ्थ पोजिशन होगा आरुन का अब आरुन यहा तक क्यूं थे वो तो अरुन से पूछना चुए लेकिन अरुन फिलहाल के लिए फिफ्थ पोजिशन से अब बाहर हो गए हैं सलमान खान ने लंका लगा दी है बाकी के तीन कंटेस्टेंट की और यहाँ पर वैसे मैं आपको बता दू तीसरे पोजिशन पर अंकिता को भी कर दिया गया है सबसे खतरनाक जो बात है वो अंकिता का एविक्षन है क्योंकि अंकिता जी तो अपने आपको डिजर्विंग विनर मानती हैं अंकिता जी मानती हैं कि वो तो मुनवर से जादा स्ट्रॉंग है अभिशेक उनके सामने कुछ भी नहीं है अंकिता से जब ये एपिसोड में भी लेकिन अंकिता बहुत ज़दा शौक होई है जब अंकिता का एविक्षन हुआ है लेकिन फाइनली दो बड़ी टककर चल रही है बड़ी लड़ाई है जिसमें सलमान खान ने सब को शौक कर दिया है ये कहकर कि जो टॉप टू है यानि कि आने वाले अभी को पता है कि मुनवर और अभिशेक हैं अभिशेक और मुनवर में बड़ी लड़ाई है भले ही मुनवर को बड़े बड़े सेलिब्रिटी सपोर्ट कर रहे हैं मुनवर के पास आज मुनवर की जनता है जो उनके जनम दिन पर हैस्टेग चला रही है लेकिन अभिशेक के लिए भी कहीं कम नहीं देखने को मिल रहा है सपोर्ट अभिशेक के सपोर्ट में एलविश यादो के फैंस अभी जम कर वोट कर रहे हैं अभिशेक को और अभिशेक आइकॉनिक विक्ट्री हैस्टेग अभिशेक के नाम से ट्विटर पर ट्रेंड चलाय जा रहा है लेकिन फिलहाल मैं आपको एक बात बता दू जितने भी लोग ये बाते कह रहे हैं मुनवर जीत गया अभिशेक जीत गया ये जो भी बाते ये अभी फिलहाल के लिए फेक न्यूज है बारा बज़े आपको पता चलेगा और लाइव वोटिंग होने वाली है तो आप बी रेडी गाईज अगर आप अभिशेक को सपोर्ट करना चाते हैं तो आप रेडी हो जाएए मुनवर को वोट कर रहे हैं तो मुनवर के लिए वोट कीजिए लेकिन टॉप टू फिनाले में बिग बॉस को मिल चुके हैं टॉप टू फाइनलिस्ट अभिशेक वसस मुनवर ये हुआ है गेब आप बताना कमेंट बॉक्स में आप किसको देखना चाते हूँ विजेता लेट मे नो अन्दा कमेंट बॉक्स और इसी तरीके की वीडियो के लिए चानल को सब्सक्राइब कीजिए